हेलो दोस्तों, मेरा नाम aslam ahmed है और मैं आपका स्वागत करता हूं CorelDRAW Essentials के सीरीज में। और CorelDRAW का अगला टूल है Crop Tool. Crop Tool का उपयोग ऑब्जेक्ट्स और इमेजेस के अनचाहे हिस्सों को हटाने के लिए किया जाता है ताकि आप सिर्फ जरूरी हिस्से को ही दिखा सकें। Crop Tool की मदद से आप किसी भी सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट या इमेज के एक्स्ट्रा हिस्से को रिमूव कर सकते हैं। आप Crop Tool से मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को भी क्रॉप कर सकते हैं। आप एक साथ कई ऑब्जेक्ट्स को क्रॉप कर सकते हैं जिससे आपका वर्कफ्लो तेज हो जाता है। बस ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट करें और Crop Tool का उपयोग करें। Crop Tool के कुछ सब टूल्स भी हैं। इसे सेलेक्ट करने के लिए आप Crop Tool के आइकॉन पर क्लिक करके होल्ड करते हैं तो एक ड्रॉप डाउन आएगा और उनमें से किसी भी सब टूल को आप चुन सकते हैं। और उनमें से पहला है नाइफ टूल। नाइफ टूल का उपयोग ऑब्जेक्ट्स को दो या अधिक हिस्सों में काटने के लिए किया जाता है। आप स्ट्रेट या फ्री हैंड लाइंस के जरिए ऑब्जेक्ट को स्प्लिट कर सकते हैं, जिससे आपको कॉम्प्लेक्स शेप्स बनाने में आसानी होती है। Virtual segment delete tool. Virtual segment delete tool का उपयोग इंटरसेक्टिंग ऑब्जेक्ट्स के ओवरलैपिंग सेगमेंट्स को हटाने के लिए किया जाता है। इसे सिंपली क्लिक करके उन हिस्सों को डिलीट करें जो इंटरसेक्शन में हैं, जिससे बाकी शेप इंटैक्ट रहती है। Eraser tool. इरेजर टूल का उपयोग ऑब्जेक्ट के स्पेसिफिक हिस्सों को मैन्युअली रिमूव करने के लिए किया जाता है। आप इसे ब्रश की तरह उपयोग करके ऑब्जेक्ट के हिस्सों को इरेज कर सकते हैं। यह erased area automatically closed curve बन जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने सीखा कि CorelDRAW में Crop Tool को कैसे यूज किया जाता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।